हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे Class 10th के चैप्टर 1 में एक टॉपिक है Types_Of_Chemical_Reactions, रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार, कि ये जो रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं ये कितने प्रकार की होती हैं। तो मैं आपको बता दूं, रासायनिक अभिक्रियाएं जो हैं वो जैसे आप देख पा रहे हैं इसमें मैंने लिखी हैं, ये 5 प्रकार की होती हैं। तो ये कौन-कौन सी हैं? सबसे पहले है Combination Reaction, जिसको संयोजन अभिक्रिया बोलते हैं। देन Decomposition Reaction, वियोजन अभिक्रिया बोलते हैं। तीसरी है Displacement Reaction और इसको विस्थापन अभिक्रिया बोलते हैं। और नेक्स्ट जो है वो है Double Displacement Reaction, जिसको द्विविस्थापन अभिक्रिया बोलते हैं। और लास्ट जो है Redox reaction, इसी Redox reaction को रिडक्शन ऑक्सीडेशन रिएक्शन भी बोला जाता है। और अगर हिंदी में बोलूँ तो इसको रेडॉक्स अभिक्रिया और अपचयन उपचयन अभिक्रिया बोला जाता है। तो इस वीडियो में आज हम चार जो रिएक्शंस हैं ये 1, 2, 3 और 4 इनकी बात करेंगे, पांचवा हम बाद में बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा Combination Reaction, संयोजन अभिक्रिया की। इसमें मैंने एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है पहले से ही, आप इसको ध्यान से देखें। Hydrogen gas plus C L two gas, ये दोनों जो हैं वो रिएक्टेंट्स हैं, अभिकारक हैं। कोई भी जब अभिक्रिया होती है तो उसमें जो लेफ्ट हैंड साइड वाले होते हैं वो अभिकारक होते हैं और ये अभिकारक मिलकर जो हैं वो उत्पाद बना देते हैं। तो राइट हैंड साइड में ये आप देख पा रहे हैं, ये एच सी एल एक उत्पाद बना है। तो बेटा ध्यान से देखिए, यहाँ पर हाइड्रोजन गैस, ये वाली हाइड्रोजन गैस और सी एल टू गैस, ये दोनों अभिकारक हैं और इन्होंने मिलकर जो है वो एक उत्पाद हाइड्रोक्लोरिक गैस का निर्माण किया है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि दो या दो से अधिक अभिकारक, ध्यान से इसको देखें, दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर, मिलकर एक उत्पाद का निर्माण करते हैं, एक उत्पाद का निर्माण करते हैं। ऐसी अभिक्रिया को हम क्या बोल रहे हैं? संयोजन अभिक्रिया, मीन्स की Combination Reaction, संयोजन अभिक्रिया। ये कैसे हुई है अभिक्रिया? एक अभिकारक ये है हाइड्रोजन गैस, दूसरा अभिकारक ये सी एल टू गैस, ये दोनों जब आपस में कंबाइन किए या अभिक्रिया किए थे तो इन्होंने ये बना दिया था एच सी एल गैस, ये एक उत्पाद है। तो यहाँ से दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एक उत्पाद का निर्माण करते हैं, ऐसी अभिक्रिया को हम संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। अब संयोजन अभिक्रिया के नेक्स्ट एग्जाम्पल्स हम और देख लेते हैं कि इसके कौन-कौन से एग्जाम्पल्स हैं। एक सिंपल सा एग्जाम्पल मैं ले रहा हूँ यहाँ पर, जैसे मैग्नीशियम solid plus O two gas. Magnesium और ऑक्सीजन जब आपस में अभिक्रिया करते हैं तो ये एक उत्पाद बना देते हैं मैग्नीशियम ऑक्साइड। मैग्नीशियम ऑक्साइड ये बना दिया है। तो इसमें भी आप देख रहे हैं कि ये मैग्नीशियम और ऑक्सीजन ये अभिकारक हैं और इन्होंने मिलकर एक उत्पाद मैग्नीशियम ऑक्साइड जो है ये बना दिया है। तो इस अभिक्रिया को भी हम संयोजन अभिक्रिया कहेंगे। इसके अलावा हमारी एनसीईआरटी बुक में भी एग्जाम्पल है, जैसे इसको हम करते हैं calcium oxide solid plus H two O that is water, जल लिक्विड। ये दोनों अभिकारक हैं, ये जब आपस में अभिक्रिया करते हैं तो ये क्या बना देंगे इसको हम देखते हैं। पर उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि ये जो कैल्शियम ऑक्साइड है इसको क्या बोला जाता है। कैल्शियम ऑक्साइड को क्विक लाइम बोला जाता है। क्विक लाइम मतलब कि बिना बुझा हुआ चूना, बिना बुझा हुआ चूना इसको बोलते हैं। ये इसका फॉर्मूला है सी ए ओ और ये एच टू ओ ये जल है। जब ये दोनों अभिकारक आपस में अभिक्रिया करते हैं तो ये बना देते हैं calcium C A O H twice, C A O H twice, calcium hydroxide, और ये जल में घुलनशील है, एक्वस सॉल्यूशन इसका बनता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, और इसको जो है वो स्लेक्ड लाइम बोलते हैं, स्लेक्ड लाइम और बुझा हुआ चूना इसको कहा जाता है। तो इस अभिक्रिया में भी आप देखेंगे कि ये दो अभिकारक थे, कैल्शियम ऑक्साइड और जल, इन्होंने मिलकर जो है वो एक उत्पाद कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का निर्माण किया था। तो ये कुछ एक एग्जाम्पल्स हैं इस अभिक्रिया के। अगर मैं और एग्जाम्पल्स की इसमें बात करूं तो एक और एग्जाम्पल है, वो है कोयले का दहन, मतलब कि कोयले का दहन। कोयले में आप सभी को पता है कि कार्बन होता है तो और ये सॉलिड फॉर्म में होता है। जब इसको ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाया जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो निकलती है। तो इस अभिक्रिया में भी दो अभिकारक मिलकर जो है वो एक उत्पाद बना रहे हैं। लास्ट एग्जाम्पल इसमें हाइड्रोजन गैस जब ऑक्सीजन गैस के साथ कंबाइन करती है या अभिक्रिया करती है तो ये जल का निर्माण करती है।
तो ये सभी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में मिलकर अभिक्रिया कर रहे हैं और ये जो है वो एक उत्पाद का निर्माण कर रहे हैं, तो ऐसी अभिक्रिया को हम संयोजन अभिक्रिया कह रहे हैं। संयोजन अभिक्रिया। अब अभिकारकों में जो है वो या तत्व भी हो सकते हैं प्लस यौगिक भी हो सकते हैं। ये हमने एग्जाम्पल्स किए थे। यहाँ पर जैसे ये तत्व है और ये ऑक्सीजन ऑक्सीजन तत्व मिलकर जो है वो इन्होंने यौगिक बना दिया है। ये आपस में जब अभिक्रिया करते हैं तो ये जो है एक उत्पाद बना देते हैं। तो जब भी इस अभिक्रिया में, ऐसी अभिक्रिया में जिसमें दो या दो से अधिक तत्व या यौगिक आपस में अभिक्रिया करेंगे और एकल उत्पाद का निर्माण करेंगे, तो ऐसी अभिक्रिया को हम संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। नेक्स्ट हम सेकेंड अभिक्रिया की बात करेंगे। सेकेंड जो है वो मैंने बताया था आपको Decomposition Reaction यानी कि वियोजन अभिक्रिया। और वियोजन अभिक्रिया को अपघटन अभिक्रिया भी कहते हैं। वियोजन यानी कि Decomposition Reaction, ये जो है ये संयोजन अभिक्रिया का बिल्कुल ऑपोजिट है। संयोजन अभिक्रिया में दो या दो से अधिक पदार्थ अभिक्रिया करके एक उत्पाद का निर्माण करते थे, पर यहाँ पर जो है वो एक उत्पाद, मान लो यहाँ पर ए है और ये एक या एक से अधिक उत्पाद का निर्माण करेगा। तो यहाँ पर ये ए जो है ये बी प्लस सी बना सकता है। तो इसके इसमें मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, कुछ एक इसमें भी एग्जांपल करते हैं। For example calcium carbonate solid, ये एक अभिकारक है, कैल्शियम कार्बोनेट इसका नाम है, कैल्शियम कार्बोनेट। ये जो है ये इसका जब अपघटन होता है, मीन्स इसकी डीकम्पोजिशन होती है गर्म करने पर, तो ये जो है वो कैल्शियम ऑक्साइड, जिसको हमने पहले भी कहा था बिना बुझा हुआ चूना है, और कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो इसमें से निकलती है। तो आप यहाँ पर ध्यान से देखें कि एक अभिकारक कैल्शियम कार्बोनेट है और ये एक या एक से अधिक उत्पाद में टूट रहा है, या एक या एक से अधिक उत्पाद जो है ये बना रहा है। तो ऐसी अभिक्रिया को हम क्या बोलेंगे, वियोजन या फिर अपघटन अभिक्रिया, जिसमें एक या एक से अधिक उत्पाद बनते हैं। इसके और एग्जांपल्स हम करते हैं। बुक का ही एग्जांपल है ये F E S O four solid. जब इसको गर्म करें तो ये ferric oxide F E two O three और sulphur dioxide gas plus sulphur trioxide gas में ये जो है वो डिकम्पोज हो जाता है। तो यहाँ पर ये फेरस सल्फेट था, ये फेरिक ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड तथा सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस में जो है इसकी डीकम्पोजिशन होती है। नेक्स्ट एग्जांपल, इसी में lead nitrate P V N O three twice, lead nitrate इसका नाम है, लेड नाइट्रेट। इसको जब गर्म करें तो ये जो है वो लेड ऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस इसमें से निकलती है, प्लस ऑक्सीजन गैस निकलती है। ये अभिक्रिया बड़ी ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि जब भी लेड नाइट्रेट को गर्म करते हैं तो इसमें भूरे रंग का धुआं निकलता है, भूरे रंग का धुआं निकलता है। और ये भूरे रंग का धुआं जो है वो किस की वजह से निकलता है? ये नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की वजह से जो है वो भूरे रंग का धुआं निकलता है। इसको आप बैलेंस भी कर सकते हैं। लेड नाइट्रेट यहाँ पर जल्दी से मैं डायरेक्टली कर देता हूँ। Two lead nitrate, two P B O plus four N O two, this is gas plus O two gas. ये जो वियोजन अभिक्रिया है इसको कंप्लीट करने के लिए हमें जो है या तो हीट देनी पड़ती है या फिर ये इसमें वियोजन अभिक्रिया में कुछ पदार्थ ऐसे हैं, अभिकारक ऐसे हैं, उन्हें हम अगर सूर्य के प्रकाश में रखें तो वो जल्दी से जो है वो अपघटित हो जाते हैं। For example two A G C L solid, silver chloride को जब भी हम सूर्य के प्रकाश में रख दें, सूर्य के प्रकाश में जब इसको रखेंगे तो ये जो है ये सिल्वर और क्लोरीन गैस में अपघटित हो जाता है। इस तरह एक और एग्जांपल है ए जी बी आर, इसको भी जब सूर्य के प्रकाश में रखेंगे तो ये भी जो है वो इसमें अपघटित हो जाता है। It is two A G solid plus V R two gas. और ये जो अभिक्रिया है इस अभिक्रिया का उपयोग जो है वो ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में किया जाता है। श्वेत श्याम फोटोग्राफी, इस अभिक्रिया का उपयोग किसमें किया जाता है भाई? श्वेत श्याम फोटोग्राफी में ये और ये जो अभिक्रियाएं हैं।
मैंने पहले ही बता दिया, वियोजन अभिक्रिया को पूरी करने के लिए या तो हमें ऊष्मा देनी पड़ती है या फिर सनलाइट की प्रेजेंस में भी कुछ रिएक्शंस कंप्लीट हो जाते हैं और कुछ रिएक्शंस ऐसे हैं अगर हम उनको विद्युत की सप्लाई दे दें तो उससे भी वो जो रिएक्शन है वो कंप्लीट हो जाती है। फॉर एग्जांपल वाटर, जब पानी में से विद्युत गुजारी जाती है तो ये हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस में अपघटित हो जाता है। तो वियोजन अभिक्रिया को एक बार फिर से मैं बता देता हूँ कि ऐसी अभिक्रिया जिसमें एक अभिकारक एक से ज़्यादा उत्पाद बनाता है और इस अभिक्रिया को पूरे करने के लिए हमें ऊष्मा या फिर सूर्य का प्रकाश या फिर उसमें विद्युत की सप्लाई जो है वो देनी पड़ती है। नेक्स्ट जो थर्ड है वो हम बात करेंगे जल्दी से Displacement Reaction यानी कि विस्थापन अभिक्रिया की। तो विस्थापन अभिक्रिया में क्या है कि इसमें एक जो तत्व है वो यौगिक में से तत्व, एक तत्व जो है वो यौगिक ने में से क्या कर देता है, उस तत्व को विस्थापित कर देता है। ये यौगिक जो होता है ये इस यौगिक का एक्वस सॉल्यूशन होता है। एक्वस सॉल्यूशन, उस यौगिक के एक्वस सॉल्यूशन में से उस तत्व को विस्थापित कर देता है। फॉर एग्जांपल मैं इसमें एग्जांपल ले रहा हूँ जल्दी से, that is iron. Iron को जब कॉपर सल्फेट के विलयन में मिलाया जाता है, ध्यान से देखिए इस अभिक्रिया को, आयरन तत्व है और ये कॉपर सल्फेट ये यौगिक है, एक्वस सॉल्यूशन है ये इसका, या ऐसे मैं बोल सकता हूँ कि ये जलीय विलयन है कॉपर का। जब इन दोनों की अभिक्रिया कराई जाती है तो ये आयरन क्या करता है, इस कॉपर सल्फेट में से कॉपर को यहाँ से विस्थापित कर देता है। तो यहाँ पर जो है वो अभिक्रिया इस तरह से संपन्न होती है। ये F E S O four aqueous plus copper solid. इसको ध्यान से देखें कि आयरन ने क्या किया, यहाँ से इस में से कॉपर सल्फेट में से कॉपर को जो है वो विस्थापित कर दिया है और इसका बन जाता है फेरस सल्फेट। सिंपल सी बात है कि इस कॉपर सल्फेट के विलयन में से आयरन ने कॉपर को यहाँ से विस्थापित कर दिया है और यहाँ पर बन गया है ये फेरस सल्फेट। पर यहाँ पर एक कंडीशन है कि क्या सभी जो तत्व होते हैं वो इस तरह से कर सकते हैं कि किस बिल, दूसरे विलयन में से उस तत्व को विस्थापित कर सकते हैं? ऐसा नहीं होता है। इसके ये डिपेंड करता है सक्रियता श्रेणी के ऊपर। सक्रियता श्रेणी जिसको हम Reactivity Series बोलते हैं, सक्रियता श्रेणी यानी कि Reactivity Series, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको। इसकी मैंने वीडियो बना रखी है पहले से ही, आप वहां से देख सकते हैं कि सक्रियता श्रेणी क्या होती है और उसको किस तरह से लर्न किया जाता है। तो इसके मैं जल्दी से एक और एग्जांपल बता देता हूँ आपको। जिंक सॉलिड, जिंक को जब कॉपर सल्फेट के विलयन में मिलाया जाता है तो जिंक भी क्या करता है कि ये कॉपर सल कॉपर से ज़्यादा अभिक्रियाशील होता है और जिंक कॉपर सल्फेट में से कॉपर को विस्थापित कर देता है। तो ये अभिक्रिया इस तरह से जो है वो कंप्लीट होती है, plus copper solid. Next example इसी में है lead solid plus C U C L two aqueous. तो यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि कॉपर जो है वो लेड से कम अभिक्रियाशील है, इसीलिए लेड क्या करेगा, कॉपर को यहाँ से विस्थापित कर देता है। तो यहाँ पर आपके सामने आएगा that is P B C L two aqueous plus copper solid. तो इस तरह से ये Displacement Reaction होती है। नेक्स्ट जल्दी से हम लास्ट रिएक्शन इसमें Double Displacement Reaction यानी कि द्विविस्थापन अभिक्रिया। अब इसमें नाम से भी क्लियर है कि द्विविस्थापन है तो मतलब दो बार जो है वो विस्थापन होगा, दो बार जो उसको डिस्प्लेस किया जाएगा। For example Na two sodium sulphate aqueous, ये सोडियम सल्फेट है, इसको जब बेरियम क्लोराइड के साथ मिलाया जाता है, सोडियम सल्फेट का एक्वस सॉल्यूशन और बेरियम क्लोराइड का भी एक्वस सॉल्यूशन, दोनों को जब मिलाया जाता है तो ये क्या करते हैं कि ये दोनों आयनों का आदान प्रदान कर देते हैं। वो किस तरह से करते हैं, ये Na2 positive, क्योंकि सोडियम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है और सल्फेट के ऊपर जो है वो नेगेटिव चार्ज होता है। इसी तरह बेरियम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, क्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज। कितना पॉजिटिव कितना नेगेटिव होता है वो मैंने नहीं लिखा है। अब इस अभिक्रिया में होता क्या है कि आयनों का आदान प्रदान होता है। जो अभिकारक होते हैं वो आपस में आयनों का आदान प्रदान करते हैं। वो किस तरह से होते हैं, ये वाले जो पॉजिटिव आयन हैं ये नेगेटिव आयन के साथ कंबाइन कर जाते हैं। मतलब कि एक बार ये आयन यहाँ से सोडियम सल्फेट ने अपने सोडियम आयन बेरियम क्लोराइड को दे दिए और दूसरी बार बेरियम क्लोराइड में से बेरियम आयन जो है वो सल्फेट आयन के साथ जाके जो है वो कंबाइन कर जाते हैं। मतलब यहाँ इस तरह से जो है दो बार विस्थापन होता है। तो आपके पास जो प्रोडक्ट बनता है वो बनता है barium sulphate solid plus NaCl aqueous, NaCl aqueous, और इसकी बैलेंस करूँ तो टू NaCl आएगा। NaCl ये सोडियम क्लोराइड है, सोडियम क्लोराइड है और इसको ये नमक का फार्मूला है NaCl। ये बेरियम सल्फेट जो बना है ये एक श्वेत रंग का अघुलनशील पदार्थ होता है, ये घुलता नहीं है, अभिक्रिया में एज सच रह जाता है। तो इसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि इस अभिक्रिया को और किस नाम से जाना जाता है। इसमें इसके बाद मैं आपको जल्दी से एक और पहली अभिक्रिया में वापस ले चलता हूँ, जिसमें हमने ये किया था कैल्शियम ऑक्साइड वाली अभिक्रिया की थी। कैल्शियम ऑक्साइड प्लस जल, ये क्या बना देते थे, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अब इस अभिक्रिया में ये जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना था ये क्या करता है कि इसको ये calcium hydroxide calcium hydroxide carbon dioxide के साथ अभिक्रिया कर जाता है और इसके बाद दीवारों पर हल्की सी चमक आ जाती है। आपने देखा होगा कि ये जब दीवारों पर सफ़ेदी की जाती है तो उसके ऊपर चमक आ जाती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस के साथ धीमी गति से अभिक्रिया करता है और एक पदार्थ की पतली सी परत बना देता है। उस पदार्थ को हम बोलते हैं calcium carbonate, calcium carbonate plus जल। तो ये जो कैल्शियम कार्बोनेट होता है ये दीवारों पर जो चमक आती है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। जो संगमरमर होता है उसका फॉर्मूला भी यही होता है, C A C O three, calcium carbonate. संगमरमर यानी कि मार्बल, और जो हम चौक यूज़ करते हैं स्कूल्स में उसका भी यही फॉर्मूला होता है, C A C O three. तो इस तरह से ये चार अभिक्रिया के बारे में हमने किया है। नेक्स्ट जो है वो पांचवी अभिक्रिया है Redox reaction, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। Thank you.